आज इस वीडियो में हम देखेंगे vrat ka dosa और साथ ही में देखेंगे dosa के साथ खाने के लिए aloo ki sabzi. Hello everyone, welcome to recipes basket. तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो vrat ka dosa बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कप व्रत का आटा। ये आटा आपको मार्केट में इजीली मिल जाता है। ये आटा साबूदाना और समा के चावल से बना है। अब यहाँ पे मैंने छः सात हरी मिर्च और आधा इंच अदरक को पीस लिया है। अब इसमें डालें एक टीस्पून हरी मिर्च और अदरक की पेस्ट। अदरक अगर आप व्रत में नहीं खाते हो तो फिर आप इसमें सिर्फ हरी मिर्च की पेस्ट डाल दें। बाकी बची हुई मिर्च की पेस्ट हम आलू की सब्जी बनाते समय यूज़ करेंगे। अब डालें थोड़ा सा नमक और इसे मिक्स कर लें। अब डालें तीन टीस्पून दही और इसे मिक्स कर लें। अब इस बैटर में थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के बैटर बना लें और इसे अच्छे से फेंट लें ताकि इसमें लम्स ना पड़े। ये देखिए, अब यहाँ पे बैटर बनके रेडी है। बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से रखें। Dosa बनाते समय हम इसमें थोड़ा और पानी ऐड करेंगे। अब ये बैटर आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख दें। अगर आप dosa जल्दी बनाना चाहते हो तो इसे पंद्रह से बीस मिनट बाद भी आप dosa बना सकते हैं। अब जब तक बैटर रेस्ट कर रहा है, हम व्रत की आलू की सब्जी बना लेते हैं। एक पैन में डालें तीन टीस्पून देसी घी। अब डालें आधा टीस्पून जीरा। अब जीरा चटकने के बाद डालें बची हुई हरी मिर्च और अदरक की पेस्ट। अब डालें दो टेबलस्पून भुनी हुई मूंगफली का दरदरा पाउडर और इसे मिक्स कर लें। अब डालें नमक और इसे अच्छे से मिला लें। अब यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। इसे चॉप करके डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आलू की सब्जी रेडी है। अब चलिए vrat ka dosa बना लेते हैं।
अब इस बैटर में मैंने थोड़ा पानी ऐड किया है और अब देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी आप कुछ इस तरह से रखें। बैटर को ज़्यादा पतला ना करें। अब यहाँ पे एक नॉनस्टिक तवा ले, इस पे डालें बैटर और इसे अच्छे से फैलाएं। अब बैटर डालते समय आप गैस की फ्लेम लो पर रखें और तवा बहुत ज़्यादा गर्म ना करें, वरना बैटर जल्दी से कुक होने लगेगा और अच्छे से स्प्रेड भी नहीं होगा। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। अब यहाँ पे मैंने बैटर को अच्छे से फैला लिया है। अब dosa के साइड्स में और ऊपर थोड़ा घी डालें और इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक ले। ये व्रत का आटा आप जब भी ले तो आप एक बात का ध्यान रखें कि आटा फ्रेश यूज़ करें। अगर आटा पुराना है तो फिर dosa बनाते समय टूट सकता है। अगर आटा फ्रेश है और फिर भी dosa अगर आप बनाते समय टूटता है तो थोड़ा सूखा आटा बैटर में डालें और बैटर को गाढ़ा कर ले, क्योंकि पतले बैटर से भी dosa टूट सकता है। और बैटर को आपको कम से कम 15 मिनट तो रेस्ट करने के लिए रखना है ताकि dosa अच्छे से बने। तो यहाँ पे रेडी है हमारा vrat ka dosa तैयार। इसे सर्व करें aloo ki sabzi के साथ। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपको अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।